Hello children, standard second, subject Hindi, revision. Take your Hindi notebook and open it. Write revision question number 11. प्रश्नों के उत्तर एक या दो शब्द में लिखो। क्वेश्चन नंबर 11 में हमें क्वेश्चन आंसर लिखने हैं, जिनमें दिए गए क्वेश्चन के आंसर एक या दो शब्द में ही लिखने हैं। आपको पूरा सेंटेंस लिखना नहीं है। नंबर वन, बाल दिवस कौन से महीने में आता है? आंसर नवंबर। बाल दिवस कौन से महीने में आता है? बाल दिवस नवंबर महीने में आता है। तो हमें आंसर का सिर्फ एक शब्द लिखना है, नवंबर। नंबर टू, पवन के दांत कैसे है? आंसर चमकीले सफ़ेद। पवन के दांत चमकीले सफ़ेद है। आंसर में हम सिर्फ वर्ड लिखेंगे चमकीले सफ़ेद। नंबर थ्री, मोर के पंख कैसे होते हैं? आंसर रंग बिरंगे। मोर के पंख रंग बिरंगे होते हैं। नंबर फोर, तोते की गर्दन पर कौन से रंग का पट्टा होता है? आंसर काले। तोते की गर्दन पर काले रंग का पट्टा होता है। नंबर फाइव, जुलाई के बाद कौन सा महीना आता है? आंसर अगस्त। जुलाई के बाद अगस्त महीना आता है। नंबर सिक्स, कार्तिक के बाद कौन सा महीना आता है? आंसर मार्गशीर्ष। कार्तिक के बाद मार्गशीर्ष महीना आता है। नंबर सेवन, पीहू पीहू आवाज़ कौन करता है? आंसर मोर। पीहू पीहू आवाज़ मोर करता है। नंबर एट, मनुष्य कहाँ रहता है? आंसर घर में। मनुष्य घर में रहता है। नंबर नाइन, हिंदी देश की कैसी भाषा है? आंसर प्यारी राष्ट्रभाषा। हमने हिंदी में हिंदी हमारे देश की राष्ट्रभाषा है, सीखा है, जिसमें हमें पोएम के अंदर वर्ड दिया है प्यारी, तो आप प्यारी वर्ड भी लिख सकते हो और हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा है तो आप राष्ट्रभाषा वर्ड भी लिख सकते हो। हिंदी देश की राष्ट्रभाषा है या फिर हिंदी देश की प्यारी भाषा है। नंबर टेन, बंदर कहाँ रहता है? आंसर पेड़ों पर। नंबर इलेवन, तोता क्या खाता है? आंसर फल। तोता फल खाता है। नंबर ट्वेल्व, मोर का शरीर कैसा होता है? आंसर भारी। मोर का शरीर भारी होता है। नंबर थर्टीन, भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? आंसर मोर। भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, अच्छा या बुरा, गुड और बैड लिखो। आपको यहाँ पर कार्य दिए हैं, दिए हुए कार्य अच्छे हैं या बुरे। अगर वो काम अच्छा है तो हमें गुड लिखना है, अगर वो काम बुरा है तो हमें बैड लिखना है। नंबर वन, सच बोलना। सच बोलना सही आदत है या बुरी? अच्छा है ना, तो यहाँ पर हम लिखेंगे गुड। नंबर टू, बड़ों का कहना मानना, तो ये भी अच्छी बात है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे गुड। नंबर थ्री, गाली देना, तो ये अच्छी बात नहीं है, इसीलिए हम यहाँ पर लिखेंगे बैड। नंबर फोर, सड़क पर खेलना। सड़क पर खेलना बुरी आदत है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे बैड। नंबर फाइव, स्नान न करना, ये बुरी आदत है, इसलिए हम लिखेंगे बैड। नंबर सिक्स, प्रतिदिन दांत स्वच्छ न करना, ये भी बुरी आदत है, तो यहाँ पर हम बैड लिखेंगे। नंबर सेवन, झगड़ा न करना, तो ये अच्छी आदत है, किसी से भी झगड़ा नहीं करना चाहिए, तो हम यहाँ पर लिखेंगे गुड। नंबर एट, झूठ बोलना, क्या ये झूठ बोलना अच्छी बात है?
नो, तो यहाँ पर हम लिखेंगे बैड। नंबर नाइन, गृह कार्य नियमित करना, अपना होमवर्क हर रोज़ टाइम टू टाइम करना, तो ये अच्छी आदत है, गुड। नंबर टेन, व्यायाम करना, कसरत करना, एक्सरसाइज करना, तो ये अच्छी आदत है, तो यहाँ पर हम गुड लिखेंगे। नंबर इलेवन, चोरी करना, चोरी करना बुरी आदत है, बुरी बात है, तो यहाँ पर हम बैड लिखेंगे। नंबर ट्वेल्व, रास्ते पर थूकना, ये भी गंदी आदत है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे bad. Homework copy one time in your notebook. आपको दिए हुए क्वेश्चन होमवर्क में वन टाइम कॉपी करने हैं। Thank you, bye, best of luck for exam.